भारत और चीन की सेनाएं एक बार फिर आमने सामने होंगी, लेकिन इस बार मामला कुछ और है। इस बार भारत और चीन की सेनाएं साथ में युद्धाभ्यास के लिए जुटेंगी। दोनों देशों की सेना दिसंबर में द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास करेंगी। सेना के सूत्रों की माने तो ये मिलिट्री ड्रिल चीन में होगी और इसका नाम हैंड इन हैंड अभ्यास होगा। इससे पहले साल 2016 में पुणे में हैंड इन हैंड अभ्यास का आयोजन हुआ था। साल 2017 में भी ये ड्रिल होती, लेकिन तिहत्तर दिनों तक चले डोकलाम विवाद की वजह से इस ड्रिल को टाल दिया था। जून 2017 से अगस्त 2017 तक डोकलाम विवाद की वजह से भारत और चीन की सेनाएं आमने सामने आ गई थी। अप्रैल में चीन के वुहान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच अनौपचारिक मुलाकात हुई थी। इसी मुलाकात में दोनों देश इस बात पर सहमत हुए थे कि भारत और चीन के बीच आपसी सहयोग को बढ़ाया जाएगा। अगस्त में चीन के रक्षा मंत्री वेई फेंगेहे भारत की यात्रा पर आए थे और इस दौरान दोनों देशों के बीच रक्षा सहयोग पर नया द्विपक्षीय समझौता हुआ था। साथ ही इस बात पर भी रजामंदी जाहिर की गई थी कि दोनों देशों की सेनाओं के बीच बातचीत को बढ़ाया जाएगा ताकि फिर से एक और डोकलाम से बचा जा सके। वहीं मार्च महीने में सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने भारत और चीन के बीच होने वाले युद्धाभ्यास करने के संकेत दिए थे। उन्होंने इस बात की ओर ध्यान दिलाया था कि दोनों देशों के बीच डोकलाम विवाद की वजह से जो रिश्ते तनावपूर्ण हो गए थे, उनमें अब सुधार आ रहा है। आपको बता दें कि सिक्किम में स्थित डोकलाम क्षेत्र रणनीतिक तौर पर काफी अहम है और भूटान इस पर अपना दावा करता है। भारत यहाँ पर बतौर सुरक्षा गारंटर के तौर पर अपनी सेनाओं को तैनात रखता है, इसलिए इस क्षेत्र को काफी संवेदनशील माना जाता है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप Bharat Tak को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही लाइक कीजिए हमारे वीडियोस और शेयर कीजिए।